हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 28 अनटाइटल्ड चैप्टर। अब तक, कहानी में अब तक हमने देखा कि श्रेया अपने रूम में गहरी नींद में सोई हुई थी, वो रात को डिनर के लिए भी नहीं उठी। नित्या आंटी जब उसे डिनर के लिए बुलाने आती है, तब श्रेया को वो उसी कपड़े में सोती देखती है, जो उसने हॉस्पिटल से आते वक्त देखे थे। उन्हें लगा शायद वो बहुत ही ज़्यादा थक गई होगी, इसलिए उसने कपड़े भी नहीं चेंज किए, आते ही सो गई। नित्या आंटी श्रेया को उठाने ही वाली थी, पर जब वो उसे इतनी आराम से सोते देखती है तो उनका उसे उठाने का मन ही नहीं होता। वैसे भी श्रेया को उसकी नींद बहुत प्यारी थी, अगर उसकी नींद पूरी ना हो तो वो चिड़चिड़ी हो जाती है। इसलिए नित्या आंटी उसे नहीं उठाती, वो उसके माथे पर एक छोटा सा किस कर कर उसे अच्छे से कंबल से ढककर एक्ट की स्पीड नॉर्मल करके रूम का डोर लगाकर नीचे चली जाती है। किचन में जाकर वो श्रेया का खाना फ्रिज में रखती है, ताकि श्रेया की जब नींद खुले और उसे भूख लगे तो वो नीचे आकर खाना खा सके। वो भी अपना डिनर करके सोने चली जाती है। श्रेया की मॉम ने उन्हें पहले ही कॉल करके बता दिया था कि वो आज घर नहीं आएगी, उनको कुछ इम्पोर्टेंट काम है। उनने श्रेया को भी कॉल किया था पर उसने उनका कॉल नहीं उठाया, उन्हें लगा उसका फ़ोन साइलेंट पर होगा। इसलिए उन्हें ये बात नित्या आंटी को बता दी, अगर उनका कॉल नहीं लगा तो श्रेया फिर से परेशान हो जाएगी। अब आगे, शिव उस अंडरग्राउंड रूम से निकलकर बाहर आ गया और अपनी कार में बैठ गया था। उसके ठीक आधे घंटे बाद राघव और राहुल भी कार में आकर बैठ गए। उनकी कार सिंघानिया मेंशन की तरफ़ चल पड़ी। पूरे रास्ते उन तीनों में से किसी ने भी एक दूसरे से बात नहीं की। उन तीनों के मन राका की बातें जो उसने थोड़ी देर पहले कही थी वही गुम रही थी। आखिर इंडिया में वो जो इंसान राका का बॉस है वो क्या करने वाला था? दशमलव दो घंटे बाद कार सिंघानिया मेंशन के बाहर आकर रुकती है। कार के रुकते ही शिव कार से बाहर निकलकर अपने कमरे में चला जाता है। राघव और राज भी अपने अपने रूम में सोने चले जाते हैं। राज और राहुल का अलग अलग रूम मेंशन में था। जब वो यहाँ रुकते तो उसी रूम में ठहरते। शिव अपने रूम में आकर बेड पर बैठ जाता है। वो बहुत ही परेशान हो गया था। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था अब क्या करना है। उसने अपना फ़ोन निकाला श्रेया से बात करने के लिए, लेकिन घड़ी देखी तो उसने दो बजे है तो उसने अपना फ़ोन वापस बेड के साइड टेबल पर रखा। वो श्रेया की नींद खराब नहीं करना चाहता था, इतनी रात को उसे फ़ोन करके। वो बेड से उठकर बाथरूम में गया, फ्रेश होकर अपने कपड़े चेंज कर लिए थे। उसने बहुत ही कंफर्टेबल नाइट सूट पहना था। वो जाकर बेड पर लेट गया, थोड़ी देर में ही वो गहरी नींद में सो गया। दवाई के असर से और आज दिन भर की भागदौड़ से वो बहुत थक गया था, उससे उसे जल्दी ही नींद आ गई। Next morning, Mehra villa, Shreya की नींद सुबह छह बजे खुलती है। वो जल्दी से उठकर अपने बेड पर बैठ जाती है। जब वो दीवार पर लगी घड़ी पे टाइम देखती है तो वो शौक हो जाती है। वो खुद से ही कहती है, कल मुझे वो सब दिखा, उसके बाद मुझे बहुत कमजोरी आई और रूम में आते ही मैं सो गई थी। अभी सुबह के छह बज रहे हैं, मैं इतनी देर तक कैसे सो सकती हूँ?
उद्धरण चिन्ह डॉट। तभी उसे अपनी मॉम की याद आती है। वो खुद से ही कहती है, मॉम कहाँ है? वो इतनी डरी हुई, परेशान क्यों लग रही थी? वो किस आदमी से मिलने गई थी? मुझे तो उसका चेहरा भी ध्यान से नहीं दिखा। कुछ देखने से पहले ही मुझे बहुत कमजोरी महसूस हो गई और मैं रूम में आते ही सो गई थी। उद्धरण चिन्ह डॉट उद्धरण चिन्ह। शायद ये सब मेरी अधूरी पावर के वजह से था। अब मुझे जल्दी ही अपनी सारी पावर हासिल करनी होगी। पूर्णिमा के पहले मुझे साध्वी जी को भी ढूंढना है, तभी मैं उनकी मदद से सारी पावर हासिल कर पाऊंगी। उसके बाद मुझे राज, रेवा और आराधना की मदद करने वाले उस मास्टरमाइंड को भी सबक सिखाना है। पापा को अब तक उसके बारे में पता चल चुका होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना वो अपने मन में वो खुद से ही कहती है। तभी उसे अपनी मॉम का ख्याल आता है। वो जल्दी से बेड से उठकर अपने रूम से बाहर जाकर अपनी मॉम की तरफ चली जाती है। श्रेया उसकी मॉम के रूम का डोर नोक करती है पर कोई रिस्पॉन्स नहीं देता तो वो अपनी मॉम को आवाज़ देती है, पर तभी कोई आवाज़ नहीं आती तो वो खुद से ही कहती है, मॉम तो सुबह जल्दी ही उठ जाती है, तो आज आवाज़ क्यों नहीं दे रही है? उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो मॉम के रूम का डोर जरा जोर से पुश करती है तो वो खुल जाता है तो श्रेया रूम में चली जाती है, पर उसे अंदर कोई नहीं देखता तो वो एक बार बाथरूम चेक करती है, पर वहां पर भी उसकी मॉम उसे नहीं दिखती तो वो अपनी मॉम के रूम से निकलकर नीचे हॉल में आकर अपनी मॉम को आवाज़ लगाती है। हॉल में सफाई कर रही नित्या आंटी जब उसकी आवाज़ सुनती है तो वो श्रेया के पास जाकर उसे कहती है, क्या हुआ बेटा, आपको कुछ चाहिए? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया नित्या आंटी की बात सुनकर उनसे कहती है, आंटी मॉम कहाँ है? मैं उनके रूम में गई थी, वहां पर वो नहीं थी और अभी आवाज़ लगा रही हूँ तभी वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही है। उद्धरण चिन्ह डॉट। इस पर नित्या आंटी उससे कहती है, बेटा वो मैडम जी तो रात को घर नहीं आई थी, उनको कुछ इम्पोर्टेंट काम आ गया था, उन्हें आपको कॉल किया था पर आपने कॉल ही नहीं उठाया, तो उनने मुझे बता दिया ताकि आप परेशान ना हो। मैं आपको बताने आई थी आपके रूम में और आपको डिनर करने बुलाने भी, पर आप सो रही थी तो मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। श्रेया उनकी बात सुनकर उनसे कहती है, ठीक है आंटी, मॉम ने बताया कि वो कब तक आएगी? उद्धरण चिन्ह डॉट। नित्या आंटी कहती है, श्याम तक आएगी ऐसा कहा था मैडम ने। इस पर श्रेया कहती है, ओक आंटी, आप ना आज नाश्ता जल्दी कर देना, मुझे बहुत भूख लगी है, मैं जल्दी से फ्रेश होकर आती हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया की बात पर नित्या आंटी हाँ कहकर किचन में चली जाती है। उनके वहां से जाते ही श्रेया भी अपने रूम में चली जाती है। रूम में आकर वो अपनी मॉम और उस आदमी के बारे में ही सोच रही थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो इस बारे में श्याम को अपनी मॉम से ही पूछना बेहतर समझती है। उसके बाद वो फ्रेश होने बाथरूम में चली जाती है। फ्रेश होकर वो अपना ड्रेस चेंज कर जल्दी से नीचे ब्रेकफास्ट करने चली जाती है। उसने रात को डिनर नहीं किया था, इसलिए उसे बहुत भूख लगी थी, इसी वजह से उसका दिमाग भी काम नहीं कर रहा था। वो डाइनिंग टेबल पर बैठकर अपना नाश्ता करती है। पेट भरकर नाश्ता करने के बाद वो अपने रूम में आती है। उसी समय उसका फ़ोन बजता है। वो फ़ोन हाथ में लेकर कॉलर आईडी देखती है तो उस पर शिव का नाम फ्लैश हो रहा था।
श्रेया कॉल रिसीव करके हेलो कहती है। दूसरी तरफ़ से शिव की बहुत ही अट्रैक्टिव आवाज़ आती है, ही जान, क्या कर रही हो? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया उसकी बात पर कहती है, कुछ नहीं, अभी नाश्ता करके रूम में ही आई थी और आपको कॉल आ गया। आप क्या कर रहे हो? आपने नाश्ता किया? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया की बातों पर शिव उससे कहता है, नहीं किया नाश्ता, अभी करने ही जाने वाला हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया कहती है, तो जाओ पहले आप नाश्ता करो, दवाई लो, फिर हम बातें करते हैं, मुझे भी तैयार होना है। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव कहता है, ठीक है, जैसे आपका का हुक्म रानी सरकार। शिव के ऐसे कहने से श्रेया शर्मा जाती है, उसके कान लाल हो गए थे, साथ में गाल भी। वो कहती है, तो अब जाओ जल्दी, मैं फोन रखती हूँ, बाय। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव भी हँसते हँसते फोन रख देता है, उसे पता था उसके ऐसे कहने पर श्रेया शर्मा गई होगी। ये सोचकर ही वो मुस्करा देता है और नीच डिनर करने चला जाता है। श्रेया फोन रखने बाद आईने के सामने जाकर खड़ी होती है। जब आईने में खुद के लाल गाल और कान को देखती है तो वो खुद से ही कहती है, what's wrong with your Shreya? तू उनकी बस कुछ बात कहने पर से ऐसे शर्मा कैसे सकती है। थोड़ी देर में श्रेया अच्छे से तैयार होती है, क्योंकि वो फ्रेश होकर ड्रेस चेंज करके सीधा नाश्ता करने गई थी, उसे बहुत भूख लगी थी इसलिए अब वो अच्छे से तैयार हो गई थी। आज श्रेया ने एंकल लेंथ ब्लैक कलर की जीन्स, उसके ऊपर व्हाइट कलर का क्रॉप टॉप पहना था, बालों को पोनी में बंधा था, चेहरे पे मेकअप के नाम पर काजल, लिपस्टिक लगाई थी, सिर्फ बस इतने में ही बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही थी। तैयार होने के बाद वो रूम में ही लगे हुए अपने स्टडी टेबल पर बैठ जाती है और अंगूठी सी मिली हुई मिस्टीरियस किताब पढ़ने लगती है। सिंघानिया विला डाइनिंग टेबल पर शिव, राहुल और राघव बैठकर अपना नाश्ता शांति से कर रहे थे। नाश्ता होने के बाद शिव उन्हें स्टडी रूम में आने का इशारा करके डाइनिंग टेबल से उठकर अपने स्टडी रूम में चला जाता है। राघव और राहुल भी उसके पीछे स्टडी रूम में जाकर शिव के सामने वाली चेयर पर बैठ जाते हैं और शिव के बोलने का वेट करते हैं। शिव उनकी तरफ देखकर गंभीर चेहरे के साथ कहता है, मैंने राका ने जो भी कहा उस बारे में आर्मी चीफ और रॉ चीफ के साथ बात कर ली है, उन्होंने पूरे आर्मी और रॉ के एजेंट का अलर्ट कर लिया है, जल्दी ही अगर कुछ गड़बड़ लगी तो हमें पता चल जाएगा। राहुल, तुम यही इंडिया में रहकर यह का सब हैंडल करोगे, मैं और राघव यूएसए जा रहे हैं जल्दी ही। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव की बातों पर राघव कहता है, शिव ये तो पहले ही फिक्स था, हम कंपनी के काम से यूएसए जा रहे हैं ना। इस पर शिव कहता है, हम पंद्रह दिनों के बाद जाने वाले थे पर अब हम पाँच दिन जल्दी ही जाना होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। राघव और राहुल शिव की बातों पर सिर्फ सर हिलाते हैं। एसीओ तीनों थोड़ी देर अपने प्लान के बारे में कैसे क्या करना है सब डिस्कस करते हैं। एसआर विला, ये एसआर विला वही विला है जहां पर श्रेया की मॉम कल उस आदमी से मिलने आई थी जिसकी बस एक धुंधला का अक्ष श्रेया ने देखा था। उस आदमी का चेहरा अच्छे से देखने से पहले ही वो दृश्य उसके सामने से गायब हो गया था। ये विला शहर के बाहर एक बहुत ही शांत जगह पर है। श्रेया की मॉम इस वक्त आदमी को देख रही थी जो कि इस वक्त बेहोश हालत में बेड पर लेटा था। उसका पूरा चेहरा पीला पड़ा था, उसे ऑक्सीजन मास्क लगाया था।
उसकी उम्र यूँ ही कोई पैंतालीस के आसपास होगी। डॉक्टर ने श्रेया की मॉम को बताया था, अब पेशेंट की हालत नॉर्मल है। कल उनकी अचानक तबीयत खराब हो गई थी, इसलिए श्रेया जी परेशानी में जल्दी से उसके पास आई थी और अभी भी उस बिस्तर पर बेहोश हालत में पड़े हुए आदमी का एक हाथ पकड़ कर बैठी थी। तभी वहाँ पर एक मेड आकर उन्हें नाश्ता के लिए बुलाने आती है। उन्होंने रात से कुछ खाया नहीं था। श्रेया की मॉम भी उसके बुलाने पर उस रूम से निकल बाहर चली जाती है। नाश्ता करने वैसे भी अब उस आदमी की हालत स्टेबल थी। वो ऐसा खाना नहीं छोड़ सकती, अगर वो बीमार हो जाती तो वो उस आदमी का ख्याल कैसे रखती और उन्हें अपनी बेटी की भी चिंता थी। इसलिए वो नीचे जाकर बेमन से ही पर नाश्ता करती है। क्रमश, कौन है वो बीमार आदमी? क्या रिश्ता है श्रेया की मॉम का उस आदमी के साथ? शिव जिस काम के लिए यूएसए जा रहा है वो पूरा होगा। श्रेया को जब शिव के ऐसे पाँच दिन पहले ही यूएसए जाने का पता चलेगा तब उसका क्या रिएक्शन होगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए आगे का एपिसोड। हेलो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। स्टोरी में आगे क्या होगा जानने के लिए देखिए स्टोरी का अगला एपिसोड।